हेलो गाई स्वागत है आप सबका आज हम बात करें कि हिंदूस्टांग कंस्ट्रक्शन कंपनी अच्छी खासी तेजी अभी 13% के इसके अंदर मौजूद है और अच्छे खासे वॉलियम के साथ वॉलियम देखे 150 मिलियन के आसपास का साड़े ग्यारा बजे के आसपास का टाइम हुआ है अभी इसके अंदर अभी देखे तो एक काउपें हैंडल का पैटर्न मनाएं वीकली चैट के उपर और और फुर्दर तेजी आ सकती है जो कि इसको 30 रुपे तक जो है ले जा सकता है क्योंकि इसने एक बड़ा ब्रेक आउ होल्डिंग है तो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि इसका पर हम जो है टाइम टुड़ाम अपडेट लाते रहेगे अभी जो है 23 रुपे का सपास का प्राइस है यह इसका डेली चार्ट है और अभी आगे यहां पर देखते है सब सब देखे तो इसके वो अभी आपको दिखाए देगा होगा यहां पर यह जो है डिलिवरी उटी है पिछले दिनों के अंदर ही इसके अंदर यह ब्रेक आउट की तयारी हो रही थी यहां पर जैसे कि आप देख सकते कि यह 20 रुपे के आज पास अभी आप देखे यहां पर तो यह दो दिन में पास पास जो है एक अच्छा कासा इसको support है तो यह मतलब की 30 रुपे तक जा सकता है लेकिन stop loss भी रखना जरूरी है और मतलब की support जो है वो आप खास करकर जो है नोट करकर रख सकते हैं सबसे पहले तो यह भी है कि जो लोग इसके अंदर holding रखते हैं यह वीडियो उनके ल इसके अंदर एक तैयारी हो रहे थी इसके अंदर breakout होने की और यह इसका weekly chart है अब इसके उपर चार कर लेते हैं लंबा chart भी देखें के छोटा chart भी तो क्यूं मुझे अलग रहा है कि यह 30 रुपे तक जा सकता है तो इसका एक reason है वह आप खास देखिए यहाँ यह weekly chart के उप यह चार जो है लंबे समय के लिए देखा जाता है अभी इसका price 30 रुपे है तो कॉपें हैंडल की अगर बात करें जहां तक मुझे पता है मुझे असा अलग रहा है कि जो इसका low होता है यहाँ पर इसका low देख सके तकरिबन 12-13 रुपे के आसपास है और उसका high होता है इस क्योंकि 12-13 रुपे के आसपास का low बनाया उपर में 23 रुपे के आसपास का भी यह high है तो इस हिसाब सा भी देखें तो यह 28-30 रुपे तक जो है यह जा सकता है क्योंकि इसने breakout गिया है लेकिन बीच-बीच में इसको resistant का सामना भी करना पड़ेगा तो वो भी हम देखेंग और भी लंबा चार्ट है तो एक तेजी का चैनल यहां पर कई न कई बना हुआ है जैसे कि यहां पर यह कोविट टाइम था उसके बाद एक low बनाया उसके बाद तेजी फिर थोड़ा सा consolidation फिर तेजी फिर consolidation फिर consolidation इस तरीके से आप खुद देख सकते हैं और अब वापस से इसने जो है यहां तक का एक high बनाया और हर बार जो है इसके अंदर एक higher high की situation बनी हुई है यह आप देख सकते हैं आखरी में यहां पर इसने high बनाया था इसी लेवल के आसपास अभी यह काम कर रहा है 22-23 रुपे के आसपास उसके बाद जो है यह दो-3 रुपे उपर का हर बार जो है high बनाता है तो अब कियो कि इसको पार किया तो इनते short term के लिए मुझे सलग राए कि यह अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो 24-25 रुपे तक सबसे पहले जो है यह जाने की कोशिश कर सकता है 24-25 रुपे higher higher कि इस मंथली चार्ट के उपर बात करें तो और एक वीडियो साप एक बार चेक जरूर करें देखे जरूर और लोंग वीडियो भी जरूर देखें अदाणी ग्रूप के अब आने वाला सामें काफी इंपर्टन है क्योंकि इंपर्टन रह सकता है क्योंकि 14 अगस की तारिफ नस्दीक है अगर आपके उसके अंदर भी holding है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो यहां पर अभी देखे तो यह आप देख सकते ग्राउंडिंग बोटम सा सिच्वेशन यहां बना हुआ है और यहां पर क्योंकि अब इसने जो है अगर यहां पर इसने ब्रेक आउट अगर देता है तो नेक्स्ट जो है इसक के अंदर यह तेजी आ रही है तो यहां तक जाने की कोशिश कर सकता है अपनिया पर यह क्लियली यह देख सकते हैं दिस इस अ मंतिली चार्ट और लॉंग टर्म चार्ट है तो बस आज के विए यह फिर से डेली चार्ट है तो इससी लेवल के आसपास जो है आप इसको सब क तो नोट करके रख सकते हैं, सबसे पहला इसका बनता है, सबसे पहला इसका अब सपोर्ट है, क्योंकि अब 23 रुपे का प्राइस है काफी ज्यादा बल चुका है, देखिए बात करता करते हैं, यह 23 रुपे के ऊपर चला गया, अभी फिलाल है तो 20 रुपे जो है, यह एक यह एक रजिस्टन है, उसके बाद देखे तो 27 रुपे और उसके बाद देखे तो 30 रुपे का असपास का, तो यह तीनों के तीनों रजिस्टन है, नोट टार्गेट बट रजिस्टन, और यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की, तो यह सारी के सारी चीज़े आप नोट करके रख सकते हैं, अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो, और इसके बहुत ही बड़ा यह एक कई ना कई अच्छी बात है, जो है इसने बुलिश केंडल भी बनी है, बड़ा ब्रेक आउट भी दिया है, तो इसके अंदर फॉर देज़ी आ सकती है, आप अगर चाहे तो, ट्रेलिंग स्टोपलोस का भी इस्तवाल कर सकते हैं, बाकी आप जो है चाहे तो, स्टोपलोस भी इसके अंदर रख सकते हैं, और आगें मतलब की यह जानकारी देदू कि यह जो इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं, पहले सही, उनके लिए यह वीडियो है, सप अपर बात हो रही है, पॉसिबिलिटी की, और आज के वीडियो में इतना ही, और एक स्टैंडर डिस्कलेबर, जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले, उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फैनेजर एडवाइजन की सला ले, उसके बाद ही कोई डिस सीजन ले, तो उसकी जीमेदारी में, चोरेटी के साथ खुदी ले, ये वीडियो में ने जो केशन परपस के लिए बनाएं, मेरे तरफ से कोई भाई या सल के रेकमेनेशन नहीं है, थेंक यू